आप सबको मालूम है कि गनेश और मिलाद के जो यीद हुए थे उसके दौरान जो नॉइस पोल्यूशन हमने देखा है अवाम उससे बहुत ही बेजार हो गई है जिसना बड़े पैनाने पर सब लोग बीजेज लगाना जैसे पॉब्स में डांस करते हैं उस तरीके से नाचना रोड्स पर पॉब्लिक रोड्स पर उससे लोग बहुत परेशान है और जो बुदूर्ग है जो बड़े उलेमा है खवातिन है जो भाई-भायन है सब लोग इस पे बहुत ही अपना एक नाराजगी बताए हैं और ये हमसे तरफास किये हैं कि आप सब मिलके सिटी पोलिस के तरफ से और ये जो रियास्ति सरकार है उसकी जानिव से कुछ कीजिए एक बैठक बुलाईए सबसे बात कीजिए कुछ इस पे आप एक स्टेप लीजिए इसको कंट्रोल कर नहीं कर करने से सब बच्चे जो हैं जो ये जूलूस में आ रहे हैं गनेश का हो या मिलाद का हो जो भी जूलूस हो उसमें ये दीजे लगाने का जो कल्चर आ गया है वो बहुत ही बुरी तरीके से अवाम पर एक इसका एफेक्ट हो रहा है घरों में जो बीमार है जो बुड़े है और जो जिनके एक्जाम्स है जो पढ़ाई तालीम के तोर पर जो एक्जाम्स लिख रहे हैं उनको इतनी बेजारी इससे महसूस हो रही है कि सब लोग ने दिल से तरफास किया है कि कुछ करना है और बड़े पॉलिटिकल पार्टीस के भी जो लीडर्स हैं सभी ने भी रिक सबका विचार क्या है आपका सोच क्या है इसके बारे में मालूम कीजिए और सरकार की तरफ से कुछ आप कठिन स्टेप्स जो हैं आप लीजिए तो इसके तहट हम आज सबको हम लेटर्स लिखे थे सबको यहां पर उनको बुलाया है आ रहे हैं अभी अभी तीन बजे शुरू होने वाला यह मीटिंग मीटिंग के बाद आपको बताएंगे हम रिपोर्ट बनाएंगे जो हम वजी करने के लिए अभी सब काफी बताएं हैं लीडर्स की आप कुछ करने हम विचार लेंगे अपका सोच मालूम करेंगे इसके बाद इस पर कठिनाएं से कठिन रूप से हम इसका कुछ कारवाई करेंगे तो आपको जल्द ही इसके बारे में बताएंगे और मैं आवाम से भी दरफास करता हूं कि आप अपने जो बच्चें नाच रोड पर कर रहे हैं सबको आप पाबंद कीजिए सबको कंट्रोल कीजिए सक्टी से निभाएं क्योंकि जब प्रामिली का कंट्रोल नहीं होता रोड पर पॉलिस आकर उनको कंट्रोल करने के लिए बहुत ही दिकत आग कोशिश कीजिए सरकार की तरफ से हम सब कोशिश करेंगे पॉलिस की तरफ से हम सब मिलके यह जो बना है हमारे सिटी में उसको हम कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे शुक्रिया